आप लोग बुवा की तरह आगे बढ़के नाचिए मत तीन साल से देख रहा था सपना इसपना गाउं चली गई यार मशकार दर्श को डेली यान में आपका स्वागत है मैं बात करने जा रहा हूँ बहुत ही लोग पिरिये और हर घर के चाहिते श्टार भावीजी धारविक सीरियल के किरदार सक्सेना जी के बारे में जिनें आप सक्सेना जी के नाम से भी जानते हैं दोस्तो आज हम इनके जीवन और इनके जीवन परीचे के बारे में जानेंगे और साथ ही हम इनके स्ट्रगल के बारे में जानेंगे दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप से गुजारिस करता हूँ कि इनका कोई डायलोग जो आपको पसंद हो वो कमेंट में लिखें शुरू करते हैं बिना किसी दे रही गए नमस्ते नमस्ते क्या भी तक चानल सब्क्राइब नहीं किया गया करना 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 को क्या आपको पता है जिने आप सक्षेना जी के नाम से जानते हैं उनका अस्नी सनंद वर्मा है और इनका जन 24 अप्रेल 1982 में हुआ था और इनका जन इस्तान है यानि की बर्थ प्लेस पटना विहार में दर्षको इन्हें IAT Award of Best Actor Comedy Web Series का इन्हें एक अवर्ड भी मिल चुका है और इनकी आयू यानि की सनंद वर्मा एक भार्तिय फिल्म और टेलिवीजन अभी नेता है इन्होंने के धारदिक फिल्मों और वेब सिरीजों में काम किया है साथ ये के वेग्यापनों का भी हिस्सा बने रहे हैं सनंद वर्मा यानि की सक्साना जी इस समय एंड टीवी पे आने वाले धारविक सो भावी जी घर पर है कि इस धारविक सो में इन्हें अनोखे लाल सक्साना की भूमी का में निबाया गया है और ये बेहदी बकू भी इस भूमी काम को निबा रहे हैं इन्होंने के फिल्मों और सोज में काम किया है जैसे की अदालत जैसे सो में इन्होंने काम किया है गुपचुप और एक वेब सीरीज में भी काम किया है जिसका नम अपारण है और ये इस तमय बावी जी घर पर हैं के मुख्य किरदार भी निवा कर रहे हैं और दोस्तों के इनने ब्लोगवस्टर मूवियों में भी काम किया है जैसे की जेड, मरदानी, छिचोरे और धन्यवाद दोस्तों अकर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्क्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए